आज राजक्षमा के बारे में हम लोग पढ़ेंगे स्वर्पर्थम यह रोग नच्छत्रों के राजा चंद्रमा को ब्याधिं उत्पन हुआ था इसलिए इसे राजक्षमा रोग कहा जाता है स्वर्पर्थम यह रोग नच्छत्रों के राजा नच्छत्रों के राजा चंद्रमा को बिमारी हुआ था इसलिए इस रोग को इस रोग का नाम राजक्षमा पढ़ा है राजक्षमा को इंगलीज में टिवर्पर्प्रोशिस कहते हैं इसका प्रयाय सोस छय रोग राट महाबल तपेदिक प्रोध यक्षमा जुवर रोध दुख कंजम्शन पल्मोनोरी टिवर्पर्प्रोशिस आधी नामों से यह रोग जाना जाता है यह रोग कास जुवर और प्रतिस्याय आधी की वोट में छिपकर धीरे से गुप रूप में शरीर में प्रवेश कर जाता है राया पूर्जुवर आधी लक्षनों के अनुशार चिकिशक इसके चिकिशा करते हैं क्योंकि रोग अप्रकट होता रहता है किन्तु धीरे धीरे यह सरीर के बीतर अपनी इस्तिती सुरीर बना लेता है यह रोगों का राजा है क्योंकि जिस प्रकार राजा के सवारी के आगे पीछे सुरक्षा सानिक होते हैं उसी प्रकार इस रोगराट के पहले अर्थात इसके प्रकट होने के पूर्व ज्वर खासी स्वास आधी रोग दिखाई देते हैं और इसके हो जाने पर अतिसार, सोथ, पांडू, दर्वल आधि उपद्रव होते हैं इसलिए से बहु रोग पूरोगम और अनेक रोगानुगत कहा गया है इस राजक्षमा के हो महा बलसाली कहा गया है चरक संगीता में बताया गया है चिकिसा अध्याए आठ में कि यक्षमा रोगा नाम राजा राजक्षमा यक्षमा रोग को कहते हैं और यह सभी रोगों का प्रधान या राजा है अता इसे राजक्षमा कहते हैं यह रोग सबसे पहले नच्चत्रों के राजा चंद्रमा को हुआ था इस पकार राजा का रोग होने करण इसे राजक्षमा कहते हैं राजक्षमा राजक्षमा रसरक्तादी धातु का सोसन करने से इसे सोस कहते हैं संसोसनाद रसदीनाम सोस इती भिद्यते क्रिया छय करत्त वाच्च छय इती उच्यते पुना सरीर की वाह तथा आंतिक्रियाओं का नास छय कर देने के कारण इसे छय कहते हैं चरक संगीता निदान शो तथा चरक चिकित्सा अध्याय आठ सुसु संगीता उत्तु उत्तर तंत्र 41 माधव निदान अस्टांग हिर्दय निदान पांच तथा चिकित्सा पांच में परिपूर लूप से बर्नन मिलता है राजक्षमा के निदान व्याधी छमता को घटाने वाले और राजक्षमा के उत्तपादक चार कारों का उलेख किया गया है पहला है साहस दूसरा है संधारन तीसरा है छय चोथा है विशम भोजन अब हम लोग साहस के बारे में बर्नन करेंगे साहस चन राजक्षमा साहसी काज करने से प्रकुपित बायू का जो अंस संधियों में जाता है वह जमाई अंगों में वेदना और ज्वर उत्पन करता है अमासे में जाकर अरुची, कंठ में जाकर स्वर भेद, हिदे में जाकर हिदे सूल और प्रानवा स्रोतों में जाकर स्वास और प्रतिस्याय तथा मस्तिष में जाकर सिरसूल उत्पन करता है फिर बक्ष में छत होने से बायू की बिसम गती से और कंट के बिकित होने से सासिक रोगी को लगतार खासी आने लगती है खासी आने से छाती में छत हो जाने के कारण रोगी रक्त को थुकता है और रक्त निकलने से उसकी दुर्बलता बढ़ जाती है फिर तो शरीर सोशक वो पद्रवों से ग्रस्थ होकर वह रोगी सुखने लग जाता है शंधारन प्रकुपित बायू पीत और कफ को प्रेरित कर उन पर नीचे और तिर्यक ले जाती है विक्रित बायू अपने अंस विशेश से सरीर के विविन अभ्यों में जाकर सूल उत्पन करती है मल को तूर कर बाहर निकालती है या सुखा देती है पार्स अशकंध कंठ च्छाती और सरीर में अनेक विध पीरा उत्पन करती है फिर खांसी जुआर स्वर्वेद प्रतिस्याय उत्पन करती है दत्पहचात शरीर सोशक उपद्रवों से ग्रस्थ होकर रूगी व्यक्ति सुखने लगता है छायाज यक्षमा की संप्राप्ति जब वो अच्छया जराक्षमा ग्रस्थ पुरुस अत्यांत हर्ष से कामा शक्त होकर अतिसा इस्तिरी प्रसंग करता है तो उसका सुक्र छीन हो जाता है फिर भी यदि उसका मन इस्तिरी संभोग से बिरत नहीं होता है तो मैं थून करने से सुक्र का स्राव नहीं होता अपितिव वायू रक्त वाहनी धमनियों में प्रविष्ठ होकर उनसे रक्त स्राव कराती है और वह रक्त सुक्र मार्ग से बाहर आता है परिनाम स्वरूप उसकी संधियां सिथिल हो जाती है शरीर में रुक्षता बढ़ जाती है तथा बायू रक्त तथा मांस को सुखा देती है और फिर कफ तथा पित को निकलने लगती है फिर पार्सों में बेदना कंधों में पीरा और कंठ में स्वरवेद उत्पन करती है सिर में कफ की ब्रिधी, शंधी, सूल, अंगमर्द, अरूची, अजिर्न आदी हो जाते हैं पीत और कफ के उत्कलेश से और बायू के परतिलोम गती होने से जुवर, कास, स्वास, स्वरवेद, स्ट्राइडर और परतिस्याय हो जाता है पूरा छत होने से उसके मुख से रक्ट आता है, जिससे वह दुर्वल हो जाता है फीर तो सरीर को सुखाने वाले उक्त उपद्रों से ग्रसित होकर वह सुखने लगता है अईरवेद में राजक्षमा के दूर प्रकार बतलाए गए हैं अनुलोंच है और परतिलोंच है बिशम भोजन जन्य राजक्षमा की शंप्राप्ती बिशम भोजन के कारण प्रकुपित वाद से अंगमर्द कंठ में खरखराहत पार्शो सूर असकंध में डिड़ मर्दन जैसी पीरा, स्वरभेद और प्रतिस्याय होते है पीत से ज्वर, अतिसार और दाह होता है प्रतिस्याय सीर में भारिपन, भरूची और कास उत्पन होता है कास से अधिक होने के कारण छाती में छत होने से रूगी रक्त थुकने लगता है और रक्त के लगतार निकलने से दुरबलता उत्पन हो जाती है इस प्रकार विशम भूजन जनित दोस्त राजक्षमा को उत्पन कर देते है लक्षनों की अधार पर चरक्ष कित्सा आठ में राजक्षमा के तीन प्रकार बताए गए हैं कौन कौन पहिला है त्रिरूप राजक्षमा खड रूप राजक्षमा और तीसरा है एक आदस रूप राजक्षमा अब त्रिरूप राजक्षमा के बारे में हम लोग जानें क्या है त्रिरूप में कंधों तथा पार्सों में पीरा होती है हाथ और पैर में जलन होती है तीसरा संपूर्ण सरीर में ज्वर होता है अब इसके बाद है खड रूप राजक्षमा क्या है भक्त द्वेश घोजन में अरूची एंडरॉक्सिया होती है दूसरा ज्वर होता है फीवर होगा रोगी को तीसरा स्वास होगा ब्रेथलेस्नेस हो सकता है इसका रूप मिलता जूलता हो सकता है स्वास होता है कास होता है रक्षस्टिवन होता है और स्वर्भेद हो सकता है पाचवा रक्षस्टिवन होता है और छाटा स्वर्भेद होता है राजक्षमा के एक आदस रूप के बारे में सुसरुक्त चरकोत तथा बागभट द्वरा निमने लिखित बताया गया है चरक ने एक आदस रूप के बारे में पहला बताया है कास अंज्शिताप स्वर्भेद ज्वर पार्ससूल सिरहसूल रक्ष बमन स्लेश्ट छर्दी स्वास अतिशार और रूची ये चरक ने एक आदस रायक्षमा के बारे में बताया है सुसुत संगिता द्वारा सुसुत ने एक आदस रूप बताया है पहला है स्वर्भेद दूसरा है अंज्श पार्ससूल तीसरा है अंज्श पार्ससंकोच चौथा ज्वर पाचवा दाह सिक्स अतिशार सात्वा रक्ष सस्टीवन स्टीरह पुर्णता आठवा नौवा में अरूची दस्वा में कास होगा एकारा में कंठो ध्वन्स ये सुसुत संगिता में बढ़नी था है बागवट ने बताया है पीनस स्वास कास अंस रूजा सिरो रूजा स्वर रूजा रूची बिट भरंस संसोष उस्टज छर्दी पार्स्व सूल और ज्वर ये बागवट द्वारा एकादा सूल बताया है इसमें असाध्य लक्षन का बताया है कि त्रिरूप रूगी जो बल मांस चय युक्तो अधिक मात्रा में भोजन करें फिर भी छीन होता जाए अतिसार रोग से ग्रस्थ हो उदर तता अंड कोस में सूजन हो जिसके नित्र स्वेथ हो जो अन से घरना करता हो उर्द स्वास विकार से ग्रस्थ हो प्रस्थ से इस्वेडर है जो बहुत अधिक मत्रत्या करता हो वी असाध लक्षन के बारे में बताया गया है साध लक्षन के बारे हमगता है जिससे लगतार जो और न रहता हो, जो बल्वान हो, जो उसद की सक्ति तदा सोधन के क्रिया को सहन कर सके, जिसका immunity पावर स्ट्रोंग हो, जो आत्म बलसंपन इमंग शंजमी हो, जिसकी जठ्रागने दीप्थ हो, जिसके सरीर में मांस के छीनता नौ हो इन गुनों से यक्षमा करोगी शाद्य होता है अब राजक्षमा के संप्राप्ति के बारे में बताया गया है इस सारीरिक तेरह प्रकार की अगनिया जब बलवान रहती है तो अहार का पाक तथा रसादी सब धातूं का उचित मात्रा में पाक होता है और एक धातु का उचित मात्रा में पाक द्वारा निर्मान होने से अगरिम धातु का भी उचित मात्रा में निर्मान और पोशन होता रहता है। इस प्रकार रक्ट से रक्ट, रक्ट से मांस, मांस से मेड, मेड से अस्थी, अस्थी से मज्जा और मज्जा से सुक्र प्रयत में धातूं का पाक, निर्मान और पोशन होता रहता है, जिससे मनुष स्वस्त रहता है। क्या है निदान में संधारन, विश्माचन, कफ, प्रधान दोस, बातपीत, उससे स्रोता अरोध होता है, स्रोता अरोध होने से पोसना अभाव होगा, पोसन का अभाव होगा, पोसन का अभाव से रस, रसादी, सुक्रान्त धात्वों का उत्रोतर छए होगा, सर्व धातु छए होगा, सोस होगा, उसके बाद अनुलोम राजक्षमा होगा, साहस, निदान में साहस छए से क्या होगा, सुक्र छए, बात परधान दोस होगा, बात क्या होगा, प्रकुपित होगा, उससे क्या होगा, पोसना अभाव होगा, सुक्र से रस परत्ने, पुर्व धातु छय होगा, सर्व धातु छय होगा, सोश होगा, परतिलोम छय होता है दोस दूस अधिस्ठान, दोस तिर्दोसज व्याधिय बातकफ परधान दूस सभी धातु में मुखत रस धातु, सुरोतस सभी सुरोतस मुखत रस्व सुरोतस अधिस्ठान, फुफुस, सर्व शरीरगत धातु छय होगा, आम पक्वासोथ चीरकारी ब्याधि राजक्षमा के पुर्वरूप क्या है? सारेरिक दोस जन, स्वास, अंगमर्द, कप, संसय, तालू सोस, बमन, अगनिमान, मद, पीनस, कास, निद्रा, सुकलच्छता, रक्तलपता, तथा सोत ये पुर्वरूप है, मानसिक विकार क्या है? इस्तिरी संभोग की प्रबलिक्षा, स्वाप्ण में काक, बंदर, गिर्गिट की जल भी ही नदिया देखना, धुए से भरे और दवानल में परे ब्रिक्ष को देखना ये लक्षन परतीत होते हैं राज अक्षमा के चिकित्सा में दो सिध्धान्त बतलाएगा है चिकित्सा के सिध्धान्त के पहले राज अक्षमा के बारे में हम लोग थोड़ा सा पैथोलोजिकल और एडियोलोजिकल एक्जामनेशन हम लोग करा लेते हैं तब गुलगी के लिए हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग चेस्ट एक्सरे कराते हैं TCDC isr कराते हैं, Mentru test कराते हैं AFB, Acid F Indic ुपर्षास्ट बेसलाइ ऱाई कहा हम लोग कबाते हैं तोटल काउंट बरा रहता है, ESR कराते रहते हैं इसर कराने से एसर रेस रहता है बढ़ा हुआ मिलता है और अफ آپ-स मिबी हम लोह कराते हैं तो ए फ वी ओजेटिव मिलता है यह वी पुजेटिव मिलता है आल्टासाउंड याद बन स्फीक्शन हमलोग करा सकते हैं ह। की पालिण है अब राज एक्षमा के चिकित्सा में दो सिध्धान्त बतलाए गए हैं संसमन चिकित्सा और संसोधन चिकित्सा अंगों की मालीस उपटन लगाना असनान कराना एवन अवगाहन कराना चाहिए बातहर वला तेल की मालीस करना चाहिए तब में अवगाहन कराना चाहिए मांसरस या घृत दुख दियुख तिप्तिकारक पत्थ देना चाहिए राजक्षमा तिर्दोसा जुरूग है अता दोसों की बलाबल का विचार कर चिकित्सा करने चाहिए तिन-तिन घंटे पर दीन में चार बार या मुदू से या घी से भी दे सकते हैं भोजनत्तर वासा रिस्ट 2-2 Minute या दस्मूला प्री स्ट्थ, द्रक्षा रिस्ट भी देते हैं अवहन पेलिए वाशा चन्नानादी तेल हम लोग देते हैं एक्षमा में नस्यादी का पड़ियों करते हैं पत्थ में आजा के दूद्ध गरित का सेवन कराए जाता है। मोडर्न आधनिक चिकित्सा विज्ञान में चिवरक्लोसिस के चिकित्सा में शिक्स मन्थ, नाइन मन्थ, वन येर तथा एटीन, एटीन, ट्वंटीफोर मन्थ बताया गया है। 4 drugs काता की 6 months of therapy is appropriate for all patient with new onset pulmonary TB and most cases of extra pulmonary TB. However, 12 months of therapy is recommended for meningitis TB including involvement of the spinal cord in case of spinal TB. In this case, ethambutol may be replaced by streptomycin. Paradoxin should be prescribed in pregnant women and malnourist patients . to reduce the risk of peripheral neuropathy with isoniazide. Where drug resistance is not anticipated, patients can be assumed to be non-infection after two weeks of appropriate therapy. Most patients can be treated at home. Admissions to a hospital unit with appropriate isolation facilities should be considered. Where there is uncertainty about the diagnosis, intolerance of medicine, functional treatment, adverse social condition, or a significant risk of MDRTB culture positive after two months on treatment. Our contract with known MDRTB. patients treated with Repampycin should be advised that their urine test, urine, tears, and other secretions will develop a bright orange, red orange, and women taking oral contraceptive pill must be warranted that its efficacy will be reduced and alternative contraception may be necessary. Ethambutol and streptomycin should be used with caution in renal failure with appropriate dose reduction and monitoring of drug levels. Adverse drug reactions occur in about 10% of patients but are significantly more common with HIV co-infection. Baseline liver function, test, and regular monitoring are important for patients treating with standard therapy. Repampycin may cause asymptomatic hyperbilirubina, but along with isoniazide and parazinamide may also cause hepatitis. Four drugs starting for two months with Phampicin, isoniazide, mimebutol, and parazinamide. four drugs starting for two months, then two drugs stop and two drugs continue. Refampicin and isoniazide should be continued. Refampicin and isoniazide should be continued for seven months. Refampicin and isoniazide should be continued for seven months. Refampicin and isoniazide should continue. If the patient is suffering from pulmonary infusion, pulmonary disease, you can advise for the patient, If the patient can advise the patient to make the patient part, if the patient can find the patient part very well from you, the patient part must be strongly-bound on the patient. Aspiration of pulmonary fluid may be necessary to relieve breathlessness. The addition of panesolone 20 mg daily by mouth 4-6 weeks will promote rapid absorption of the fluid and overweight the need for further aspiration and may prevent fibrosis. रोगी को हम लोग रीच डायट देते हैं और समय समय पर बुला करके पेसेंट को आदमी चेकप करता है।